Hi friends, welcome back to my channel. कल प्रथमाष्टमी है तो मैं उसकी तैयारी यहाँ पर कर रही हूँ। उड़द को फेंट रही हूँ, पहले फुला कर रखी थी, फिर अभी पीसने के बाद उसको फेंट रही हूँ। और शुद्ध कपड़ा मैं कर रही हूँ क्योंकि इसका मैं प्रसाद चढ़ाऊँगी कल। और ये स्टीम वाला एक पीठा बनता है ना, जो कि बहुत अच्छा होता है, साथ में स्टफिंग भी रहता है और ये हंडी में बनता है, बड़ा वाला जो हंडी होता है ना घर पर, उसके ऊपर बनता है। तो आप लोग को कल दिखाऊँगी सुबह जब मैं इसका पीठा बनाऊँगी। और साथ में खीर बनेगा और बहुत कुछ भुंजिया वगैरह बनता है जो कि माँ लक्ष्मी को चढ़ाया जाता है। मेरे ऐसे भी बहुत दोस्त हैं जो लोग को पता ही नहीं है कि ये पूजा होता क्या है, तो चलिए मैं आप लोग को बता देती हूँ। एक्चुअली ये पूजा होता है कि घर में जो बड़े बच्चे होते हैं ना, मतलब पहला बच्चा, उसके लिए होता है। और साथ में लक्ष्मी भी घर की बड़ी बेटी हैं, तो जिनके घर में बच्चा हो ना हो इससे कोई मतलब नहीं, वो लोग भी करते हैं ये पूजा हम लोग का। तो देखिए ये समय उनके लिए यही सब प्रसाद चढ़ता है। जैसे मान लीजिए बैंगन को घी से फ्राई किए, अभी मूली को कर रही हूँ और मुझे इतना मात्रा पता नहीं है, पर फिर भी मैं साथ साथ करके कर रही हूँ, मतलब मेरी बेटी के लिए साथ और लक्ष्मी माता के लिए साथ। और मूली का भी वैसे फ्राई कर रही हूँ साथ तो बेटी के लिए और साथ लक्ष्मी माता के लिए, और वहाँ सासू माँ भी की होंगी इनके लिए। और ये सबको छोड़कर बाकी बचा काम मैं ही करूँगी, जैसे आरती वगैरह और साथ में नया कपड़ा को कलश पर छुआना, ये सब मैं करने वाली हूँ। और ये होता है कि घर के बड़े बच्चों के लिए होता है, नया कपड़ा वगैरह सब कुछ आता है। तो मेरा एक बचपन का बात बता रही हूँ आप लोग को। दीदी के लिए जब भी आता था ना नया ड्रेस, मेरा तब तक आया जब तक भाई पैदा नहीं हुआ था। फिर भाई जैसे ही पैदा हुआ ना, उसके बाद मेरा आना बंद हो गया। उसके बाद मैं बहुत रोई कि मेरे लिए क्यों नहीं आता है, पर मैं अकेली नहीं हूँ, साथ में इतने सारे हैं। और दीदी के लिए, मतलब दीदी को आरती होता था ना, मैं भी वहाँ पर बैठी रहती थी। मम्मी बस थोड़ा सा चावल हो या फिर एक ठो फूल दे देगी सिर पे, मैं बोलती थी नहीं दीदी को जैसे करो मुझे करो। फिर सब कई का वैसे होता था। और तकलीफ हो गया वहाँ पर, जैसे हम लोग का कुमार पूर्णिमा जो होता है ना, मतलब दुर्गा पूजा के तीन चार दिन बाद जो पूर्णिमा आता है, उसमें क्या होता है कि घर के जितने बच्चे हैं वो लोग के लिए कपड़ा आता था, नया कपड़ा, फिर उसमें आरती वगैरह होता था। तो हम लोग के मतलब मायके में वो बंद ही हो गया, मतलब पता नहीं कुछ ऐसा रीज़न था कि पूरा हम लोग का जितना खानदान है सबका बंद ही हो गया। तो बहुत तकलीफ हुआ कि हम लोग के लिए कुछ तो हो, मतलब इतना अन्याय बर्दाश्त ही नहीं होता है। सच में रोना आ जाता है ये सब सुनकर, मतलब देख कर। और अभी समझ गए हैं कि नहीं होता है, नहीं होता है। तो चलिए बहुत बात हो गई। उधर मैं बैंगन को जलाने के लिए चढ़ाई हूँ क्योंकि वो भी प्रसाद में लगने वाला है। वो घी दे के ये होगा, आज तो कुछ तेल का नहीं बनेगा क्योंकि जैसे हम लोग प्रसाद चढ़ाएंगे, बैंगन का जो जला हुआ ना, बस प्रसाद चढ़ेगा, उसके बाद रखा का रखा रह जाएगा, क्योंकि घी में चोखा बनाते हैं ना थोड़ा कैसा लगता है, मतलब प्रसाद है उसको ऐसे नहीं कहते हैं, पर क्या करें कोई खाता नहीं है, मैं थोड़ा बहुत जितना खाऊंगी खाऊंगी। और यहाँ पर देखिए मैं हंडी में पानी भर के रखी हूँ, बहुत ज़्यादा नहीं, आधा से थोड़ा सा ज़्यादा है बस, क्योंकि इतना पानी को गर्म करने के लिए भी टाइम लगेगा और दो तीन पीठा आराम से इतना पानी में हो जाएगा। और ये एक कपड़ा को देखिए, साफ कपड़ा को मैंने बांध दिया है हंडी के ऊपर और दूसरा कपड़ा को इस तरह से रखूँगी। देख रही थी कि कितना बड़ा चलेगा।
और वाइट कलर का कपड़ा ही लेना है इसमें, क्योंकि दूसरा कलर का लोगे तो वो कलर छूट, छूटने लगेगी तो उसमें आपका पीठा का कलर ख़राब हो जाएगा। तो वो सबको सेट करके आ गई। बस अभी यहाँ पर मुझे बरी डालना है। बरी यहाँ पर मुझे साथ साथ करके वो भी रखना है। एक सात लक्ष्मी के लिए, सात मेरी बेटी के लिए। और यहाँ पर देखिए नया उड़द नहीं मिलाना मुझे। ये जो उड़द फेंट के रखी थी वो तो पिछले साल का है, पर जैसे बोलते हैं नियम का जो रक्षा करना होता है वो हुआ। नया उड़द हम किसी का ये से ये मंगा दिए थे तीन चार ठोई, बस इतना थोड़ा सा बस। उसको मैंने क्या किया, रात को भिगो कर रख दिया था और अभी उसको बस थोड़ा दो तीन ठोई मिला दी इसमें उड़द का बरी में और साथ में पीठा में भी वही की नया को एक दो को मिला दी, उसी में हो गया। और यहाँ पर बरी को दे दूँगी, बरी का भी पूजा होता है, ये जो बरी चढ़ा रही हूँ ना, और हम लोग का कहते हैं कि आज जैसे बरी डाल रहे हैं उसके बाद हम लोग अभी बरी दे पाएंगे होली तक, होली के बाद फिर बरी डालना बंद हो जाता है। तो देखिए अभी सिंदूर वगैरह लगा रही हूँ, फिर दुब्बा भी थोड़ा सा दे दे रही हूँ और उसके बाद इसका आरती होगा बाद में। थोड़ा थोड़ा तैयारी कर रही हूँ क्योंकि उनको भी जैसे मैं बताया आप लोग को कि ड्यूटी निकलना है और मुझे आठ बजे तक सब कुछ कंप्लीट करना है। देखते हैं कितना तक हो पाता है क्योंकि ये सब थोड़ा टाइम लगता है। और ये पीठा के लिए देखिए अभी स्टीम, मतलब जब तक स्टीम ना आ जाए तो नहीं हो पाएगा। उधर मैं खीर चढ़ाई हूँ और छोटा सा कढ़ाई हो रहा है, जगह नहीं बन रहा है इसमें बनाने का, और मैं प्रसाद उसी में बनाती हूँ ना, और दूसरा कढ़ाई है सब में जैसे हम लोग प्याज लहसुन वगैरह खाते हैं उसमें तो नहीं हो पाएगा। तो बात करते करते यहाँ पर देख रही हूँ कि पानी से स्टीम निकल रहा है, तो फिर अभी हम लोग बैटर को डालेंगे। पर उससे पहले क्या है कि ये जो कपड़ा हम लोग यूज करेंगे बैटर डालेंगे तो उसको ना धो के निचोड़ लेना है, वरना अगर ड्राई कपड़ा में हम लोग दे देंगे बैटर को तो पूरा पीठा वहाँ चिपक जाएगा और एकदम अच्छा नहीं बनेगा। तो धो के मैंने निचोड़ लिया है और नीचे से जले नहीं कपड़ा, इसलिए थोड़ा सा ऊपर उठा दिया है। और मैंने तो फेंट के रखा था उड़द और चावल को, फिर भी एक बार हाथ से दो तीन बार फेंट लिया मैंने दो तीन मिनट के लिए। और देखिए थोड़ा सा बैटर पहले डाल लेना है क्योंकि हम लोग इसमें स्टफिंग भी देंगे। और कल रात को ही मैंने जिस टाइम उड़द को फेंट रही थी ना, उस टाइम मैंने नारियल को कद्दूकस करके उसका ये निकाल लिया है, मतलब उसका स्टफिंग भी बना लिया है। और देखिए काम मेरा बढ़ गया, हड़बड़ा रही हूँ कि जल्दी जल्दी करूँ पर उसी में काम बढ़ गया, थोड़ा सा खीर जो है गिर गया। तो अभी स्टफिंग भर रही हूँ, ये नारियल और गुड़ का स्टफिंग है, जितना ज़्यादा भर पाओ ना उतना अच्छा है। मतलब मैं दो दो तीन पीठा करूँगी इसलिए उस हिसाब से बनाई हूँ दो नारियल का। और यहाँ पर देखिए ऊपर और मतलब और दे दे रही हूँ बेटर, ऊपर दे देना है जिससे कि पीठा हम लोग का पूरा एकदम से कवर हो जाए स्टफिंग। और ये पीठा बहुत अच्छा लगता है, साथ में इसमें तेल वगैरह का कोई टेंशन नहीं। और इस तरह से देखिए कपड़ा को मैंने कवर कर दिया और इसको ढक रही हूँ, मेरे पास उतना अच्छे से ढकने का कुछ नहीं था। तो ये पूरा thirty five to forty minute के बाद मैं चेक कर रही हूँ पीठा हम लोग का कंप्लीट हो गया है। मैंने लिड को हटा लिया था, इतना जोर का भाप लग गया मेरा हाथ में, पूरा लहरने लगा। उसके बाद बेटी ला के मुझे बोरो प्लस लगा दी और दोनों नहा चुके हैं। मेरे हस्बैंड गए थोड़ा सा मार्केट, बोले तुम जब तक तैयार कर रही हो मैं हो आता हूँ मार्केट से, जैसे मशरूम वगैरह लाने। और ये देखिए पीठा आप लोग जो देख रहे हैं ना, पूरा पनीर तरह दिख रहा है। सॉफ्ट भी पूरा पनीर की तरह हुआ था, पूरा स्टीम निकला, इतना ज़ोर से मुझे भाप लगा है, मुझे डर लग रहा है फिर से ना लग जाए। और कितना साफ निकलेगा कपड़ा दिखाती हूँ मैं आप लोगों को। ये देखिए, ये इडली का बाप है। <laughs> ऐसा है, बहुत अच्छा लगा खाने में सच में। इसको एक बार अगर आप कभी ट्राई नहीं किए हो तो करना। ये देखिए बनकर तैयार हो गया, इसको निकालने का कोई टेंशन नहीं, मैं बस थाली में पलट देती हूँ, मेरा प्रसाद रेडी हो गया। बहुत अच्छा बना था, मुझे बहुत ही अच्छा लगा, क्योंकि ये हंडी बांधना ही टेंशन होता है, ऐसे भी ढीला ना करिए कि वो नीचे ही लटक जाए। तो बहुत अच्छा बना। इसके बाद मैं और जितना ज़रूरत है बनाऊंगी, दो तीन जितना ज़रूरत होगा। पूरा स्मूथ बना है। अभी इसको दोबारा मैं और एक चढ़ा रही हूँ, अभी चढ़ा के चली जाऊँगी, तब तक आधा अधूरा पूजा भी हो जाएगा, क्योंकि तीस पैंतीस मिनट तो लगेगा ही लगेगा। उससे पहले अगर आप लोग बार बार निकाल के देखोगे ना तो फिर वो कच्चा रह जाएगा अंदर से, बार बार निकालना नहीं है और गैस का फ्लेम हाई रहेगा, तभी जाके उसको पूरी तरह से भाप मिलेगा और अच्छे से पकेगा। और ये देखिए दोबारा मैं चढ़ा रही हूँ और बाबा को दिखाई, मैं बहुत खुश हुए कि मैं बनाना सीख गई। एक्चुअली मैं बनाई थी घर पर, पर बाबा माँ दोनों रहते थे। और इस तरह से कपड़ा को लपेट लेना है और इसको ढक लेना है, जो भी ढकने का, जैसे एयर ना निकल जाए। और यहाँ पर देखिए पूजा के लिए आ गई हूँ मैं, और माँ लक्ष्मी के सामने पूरा प्रसाद रेडी है। घर का रेगुलर जो पूजा होता है वो भी करना होता है, तो उसको मैंने पहले ख़त्म किया। और अभी मैं सब कुछ रेडी करके लाई, जैसे पायस हो गया, फिर आपका पीठा हो गया, जो भुंजिया बनाई थे सब कुछ। तो बस पूजा पाठ। और यहाँ उड़द का बरी भी तैयार हो गया है, अभी प्रसाद चढ़ाऊंगी माँ लक्ष्मी को, फिर ये दोनों को पूजा मतलब जो आरती करना है वो करूँगी। दोनों नया कपड़ा पहनेंगे, दिखाऊंगी दोनों का नया कपड़ा क्या आया है, दोनों पहनेंगे। तो ये देखिए लक्ष्मी को चढ़ा रही हूँ प्रसाद। और एक चीज़ मुझे आप लोगों को बतानी है, आप लोग बताइएगा है ना ये सही है या गलत। तो देखिए जब भी मैं पूजा करने के लिए बैठती हूँ ना तो साड़ी पहन के इस तरह से, मतलब हमेशा नहीं, जब भी ऐसे साड़ी कॉटन साड़ी पहन के पूजा में बैठती हूँ तो मेरे बहुत कोई अपने हैं, रिश्तेदार हैं जो लोग मुझे जानते हैं, बहुत कोई क्या बोलते हैं कि मैं अपनी मम्मी की तरह दिखती हूँ। मुझे सुनकर बड़ा अच्छा लगता है। तो आप लोग बताइए क्या मैं अपनी मम्मी की तरह दिखती हूँ जब साड़ी पहनती हूँ। तो यहाँ पर देखिए दोनों अपने नया कपड़ा पहन के तैयार हो गए, कलश पर चढ़ाया मैंने। और लक्ष्मी माता का भी एक नया कपड़ा आया है जो कि इस बार ना पर्पल कलर का है, पूरी तरह से पर्पल नहीं, रानी कलर का जो कहते हैं ना, मैंने वायलेट कलर का, उस तरह का कलर, क्योंकि पिछले साल मैंने येलो और उससे पहले साल रेड लाई थी, तो इस बार थोड़ा सा चेंज करके कलर लाई। और इनका ये टी शर्ट कैसा लग रहा है बताइएगा। और बेटी का ये जो ड्रेस देख रहे हैं ना, ये पार्टी वेयर था, मैंने मंगाया है क्योंकि सामने बहुत सारा ऐसा प्रोग्राम है तो वही सोच के मंगाया है। पर आप लोगों को तो पता है वो सब ड्रेस पहनती नहीं है, बिल्कुल पसंद नहीं करती है। तो जो ट्राउजर और टॉप पहनी हुई थी ना नहाने के बाद, वही पहन के उसके ऊपर डाल दी, बोली अच्छा है क्योंकि मुझे वो चुभेगा नहीं। उसको इस तरह का आइटम बिल्कुल पसंद नहीं होता है। मैं बड़ी शौक से मंगाती हूँ पर कभी वो पहनती नहीं है।
कभी कभार उसका बर्थडे वगैरह में अगर थोड़ा सा भड़कीला ड्रेस मंगाई ना तो वो रखा का रखा रह जाता है, एकदम शरीर में छुआती तक नहीं है। मुझे बहुत ख़राब लगता है। बाकी बच्चे कितना अच्छा अच्छा एकदम दिन भर पहन के रह जाते हैं, पर इसको पंद्रह बीस मिनट पहनाना मेरे लिए बहुत दिक्कत का हो जाता है। तो ये ड्रेस अगर ऐसे पहनेगी तो मुझे लगता है बहुत अच्छा लगने वाला है। तो ये देखिए, ये शॉर्ट फ्रॉक फ्रॉक नहीं, क्या कहते हैं पता नहीं इसको। तो ये देखिए मैं बोली थोड़ा सा कैमरे के सामने आओ, सबको दिखाना है तुम्हारा ड्रेस। बोलती है ऐसे नहीं आऊँगी, बाद में अच्छे से पहन के आऊँगी, पर वो कभी होने वाला है नहीं। देखते हैं जो भी प्रोग्राम आ रहा है सामने, अगर वो सब मैं पहनती तो आप लोग ज़रूर देखोगे। तो उसको टीका वूका सब कुछ कर दी और दोनों का भी खाने के लिए दे दूँगी ताकि खा के दोनों अपने अपने काम में जाएँ। जैसे ये अपना ड्यूटी जाएँगे, बेटी अपना पढ़ाई के लिए बैठेगी। तो पूजा पाठ अच्छे से हो जाने से ना बहुत अच्छा लगता है, मन में शांति होती है। पर आठ बजे तक तो नहीं हो पाया, थोड़ा सा हम लोग लेट चले क्योंकि पीठा बनने में लेट हो गया। और साथ में ये मार्केट गए ना, बोल रही थी आप लोग को मार्केट गए क्योंकि ये लाना था आपका, वो जो पर्व छत्तू होता है, वो फ़ोन आया था हम लोग का कि छत्तू आया है तो उसको लाने के लिए गए और साथ में मटर लाए हैं, ग्रीन मटर। आज हम लोग का साल का पहली, पहला मटर आया घर पर। तो ये देखिए पीठा रेडी हो गया, जो लक्ष्मी को प्रसाद चढ़ाए, पहले ये दोनों को खाने के लिए दूंगी, फिर जो बचेगा मैं खाऊंगी, वरना अगर कोई नहीं खा पाएगा तो फिर उसको पानी में बहा सकते हैं। और ये देखिए मैं थोड़ा नज़दीक से आप लोग को दिखा देती हूँ, है ना, कैसा दिख रहा है देखिए पीठा। तो ये देखिए पीठा कितना स्पॉन्जी बना है। इस तरह से फेंट के बनाने से ना बहुत स्पॉन्जी बनता है सच में। इनको तो बहुत पसंद है इस तरह का स्टीम वाला पीठा। और थोड़ा सा स्टफिंग ज़्यादा होने से ज़्यादा अच्छा लगता है पीठा, क्योंकि ये नमकीन होता है, बीच में आप स्टफिंग दे भी सकते हो, नहीं भी दे सकते हो, जिसको पसंद नहीं। और ये दूध के साथ भी इसको खा लेते हैं। तो पर आज पायस बना था ना, तो वो पायस के साथ खा लिए और बेटी को यहाँ पर दे रही हूँ। पर बेटी पहले ही बना कर रही है, मुझे बैंगन फ्राई मत देना, घी का भुना हुआ मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगता है सब। मैं बोली नहीं, थोड़ा सा प्रसाद है, थोड़ा थोड़ा खाना है। तो दोनों को खिला के भेजने के बाद मैं फिर खाऊंगी, क्योंकि आज मेरा बहुत जल्दी जल्दी पूजा पाठ सब कुछ खत्म हो गया। तो आप लोग को कैसा लगा मेरा पूजा का विधि, पूजा जो भी की और पीठा का रेसिपी खासकर मुझे कमेंट में बिल्कुल से बताइएगा। और बेटी को खाने के लिए दे रही हूँ और ये देखकर बाबा माँ भी बहुत खुश होंगे कि मैं बहुत होशियार हो गई हूँ, सब पूजा पाठ कर ले रही हूँ। तो चलिए जो भी है, टेक केयर, बाय बाय। फिर और एक ब्लॉग के साथ मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय।